हेलो गाइज़, आपका रितिका ब्लॉग में स्वागत करती हूँ। कैसे आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप अच्छे होंगे। तो गाइज़, दोपहर हो चुकी है, दोपहर की गुड मॉर्निंग। तो गाइज़, मैं आपको बुधवार से संबंधित कुछ उपाय बताने वाली हूँ, जो आप करके अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकते हैं। तो मैं जो उपाय मैं करती हूँ वो मैं आप लोग के साथ शेयर करना चाहती हूँ गाइज़। तो इसलिए मैं आज बुधवार के दिन ये वीडियो बना रही हूँ। तो देखिए, सभी के कुंडली में बुध कोई ना कोई ग्रह खराब चलते हैं। अगर हमारी कुंडली में अगर बुध खराब होंगे तो हमें त्वचा से संबंधित परेशानी आएगी, नींद से संबंधित परेशानी आएगी, हमें नींद नहीं लगेगी, हमारे त्वचा त्वचा मतलब चमड़ी चमड़ी पे कुछ न कुछ दाने होंगे, फोड़ी फुंसी होंगे, कुष्ठ रोग होंगे। तो जब हमारी कुंडली में बुध ग्रह खराब होते हैं तो हमें ये सब परेशानी आने लगती है, बच्चों के पढ़ाई में मन नहीं लगता है। तो आप कुछ उपाय करके अप, अपने बुध को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। तो हमें पता नहीं होता कि हमारी कुंडली में कौन से ग्रह खराब चल रहे हैं। तो उसके लिए मैं आपको बुधवार को करने वाले कुछ उपायों के बारे में आपके साथ मैं डिस्कस करने वाली हूँ। तो आप उसे ध्यान से सुनिए और पूरी वीडियो को देखिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे वीडियो को लाइक कर कर दीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। तो मैं आज बताने वाली हूँ गाइज़, अब बुधवार के दिन देखिए, आज बुधवार का दिन है, मैंने हरे रंग के कपड़े पहने हुए हैं। तो आप बुधवार के दिन हरे रंग की ड्रेस पहनिए, उससे आपकी ज़िंदगी में सुख और शांति आती है। और दूसरी बात मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बुधवार के दिन आप पक्षियों को हरे मूंग जो होते हैं, साबुत मूंग होते हैं, उसे आप भिगो दीजिए और भिगोने के बाद एक दिन पहले भिगो दीजिए और उसे पक्षियों को ले जाके एक मुट्ठी दो मुट्ठी दाना छत पे डाल दीजिए। तो गाइज, ऐसा करने से हमारी कुंडली में बुध ग्रह स्ट्रांग होंगे। और और बुधवार का व्रत करिए, अगर आप साथ कर सकते हैं तो साथ करिए, उजाले पक्ष से उठाइए और इस व्रत को आप इक्कीस करिए, सात करिए, उसके उद्यापन भी करिए। अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं उद्यापन की भी विधि आपको बता दूँगी, वीडियो एक बना दूँगी उद्यापन वाली भी। तो इस तरह से आप व्रत कर सकते हैं गाइज। और अगर आप व्रत नहीं भी कर पा रहे हैं तो हर बुधवार के दिन गणेश जी को इन उपायों में से कोई भी एक उपाय कर लीजिए, तभी भी अच्छा है। अगर सारे कर लेंगे तो और अच्छा है। और बुधवार के दिन मतलब और कुछ नहीं भी कर पा रहे तो हरी ड्रेस ज़रूर पहनिए। और गणेश जी को पीले सिंदूर, गणेश जी को जो पीला सिंदूर होता है जो हनुमान जी को लगता है, ये वाली उंगली से देखिए, ये दाहिने हाथ की उंगली होती है, ये वाली उंगली से आप पाँच बार तीन बार ऐसे लगाइए और लगाने के बाद अपने माथे पे ऐसे लगा लीजिए। सात बुधवार अगर आप करेंगे तभी भी आपकी परेशानी जो होगी वो ख़त्म हो जाएगी गाइस। और तीसरी बात, चौथी बात मैं बताना चाहती हूँ कि आप हर हर बुधवार को गणेश जी को लड्डू बहुत पसंद है, बूंदी वाले वो लड्डू आप चार लड्डू मंदिर में चढ़ाना चाहते तो मंदिर में चढ़ाइए, घर में चढ़ाइए, पर बूंदी के लड्डू भी चढ़ाइए। अगर आप बुधवार का व्रत करेंगे तो भी शाम को चढ़ा के और प्रसाद खा लीजिए, सबको दे दीजिए। एक टाइम मीठा भोजन भी किया जाता है बुधवार व्रत में, सो आप कर सकते हैं। और नहीं भी व्रत करें तो प्रसाद खा लीजिए, शाम को प्रसाद चढ़ा के बांट दीजिए, पीला सिंदूर लगा दीजिए गणेश जी को और हरी रंग की वो धूप चढ़ाइए गणेश जी को। बुधवार के दिन मन, मंदिर में ले जाके गणेश जी के पास हरी पालक चढ़ाइए, हरी सब्जी चढ़ाइए, हरे हरे चीज़ों का यूज करिए उस दिन हरे मूंग खाइए, हरे रंग की पालक खाइए, हरी मिर्च खाइए। अगर व्रत कर रहे हैं तो बिना नमक वाला एक टाइम भोजन भी किया जाता है मीठा, सो आप कर सकते हैं गाइस। बस बुधवार के दिन आप इन कुछ उपायों को करके, अगर आप पूरी सारे उपाय नहीं कर पा रहे तो एक दो उपाय को भी करके आप अपनी ज़िंदगी को खुशहाल बना सकते हैं। और एक चीज़ और और एक मंत्र है गणेश जी का, ओम गंग गणपतये नमः। इसका आप सात बार, इक्कीस बार या एक सौ एक तो आप वो जाप करके और गणेश जी का और अपने बुध ग्रह को स्ट्रांग कर सकते हैं। और एक और मंत्र है, ओम ब्राम ब्रीम रोम स बुद्धाय नमः। ओम ब्राम ब्रीम रोम स बुद्धाय नमः का भी जाप आप कर सकते हैं। तो ये करने से हमारे बुध ग्रह मजबूत होंगे और बुध मजबूत होंगे तो बहुत अच्छा ज़िंदगी में होगा और आपकी ज़िंदगी बहुत खुशहाल होगी। सो मैं ये बात आपके साथ शेयर करना चाहती थी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ अगर आप हमारे चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट ज़रूर करिएगा। बोलिए गणपति बप्पा मोरया।